असलाम आलेकुम, गुद मॉर्निंग अविवन, वेलकम टो मैं चैनल, अप्यूर लव स्टोरीज, तो कैसे हैं, आप सब होप, आप सभी अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूं, बोले जा सकते हैं, अभी तक, तो बिना वक्त अजाई किये, हम शुरू करते हैं, कहानी एक पहल प पहुचते हैं, नित्या की नई घर, हाला कि नित्या प्रोप पर एड्रस कशिश को बता चुकी थी, कौन से रोड, कौन से एरिया की, कौन से बिल्डिंग और कौन से फ्लोर, प्रोप पर एड्रस, और उसी हिसाब से कशिश और जानवी बड़ी आराम से पहुच भी जाती ह यह लोग कॉलिंग बेल बजाती है पर जैसी कॉलिंग बजाती है जान भी बुलती कि यार आत हो गए बेफिकरे पता नहीं तेरी बंदी हम पे चड़ने ना लगे तब एक तम से कशी बुलती क्या बोल रही है क्यों चड़ीगी और क्या बंदी लगा के रखी शीज प्रोफे नहीं जा सकती है पर हां मेरे लिए मेरे लिए मेरे लिए लिए तेरी लिए तेरी तो बंदी है ना अब यह प्रोफेसर गिरी ना जाड़ने लगे कि हम लोग बंक मार गया गया और तब ही एकदम से डोर ओपन होती है और डोर ओपन जो है रिया करती है रिया दोनों को सेही मूरत पर आया ये बता है है कि मूरत कौन सेहा है पर शादी होनी वाल सिन अजो मूरत की बात कर दोर होरो Awesome को अंदर आओ दोर ऑ्कर आते अंदर आते हले हैं है, जयो आप आइशन करना पर सबखे करें बहुत हो चुछे है, जो आपारा है nesse basta और केवल नित्या ही थी, जो प्रकाश, सीता और राहूल, ये लोग अभी तक आये नहीं थी, नित्या की चीज़े थी कि वो जैसे सब कुछ प्रोपली ठीक कर लेगी, तब उन लोगों को बुलाईगी, तो रिया और जो नित्या है वो लगी बरी रहे थी इन सारी चीजों मे तो यहाँ पर जो नित्या है, वो एक कमरे से एकदम से आती है और इन दोनों को देखती है, वो इन दोनों को देखती है, सीधा अपनी फोन की तरफ देखती है, तो देखती है, अभी तो वक्त है, जानवी नित्या की एक्स्प्रेशन देखके, जानवी बोलती है, बस ये अभी अभी डायलोग आएगी कि युनिवर्सिते से तुम दोनों इतने जल्दी कैसे आगई क्यों आई देखो तभी नित्य एक्दम साहती ही और बुलती है कि तुम दोने आया पर कर क्या रही हो अभी तो क्लास चल रही होगी तुम दोनों की तो एक्दम से जानवी हो यूनिवर्सिटी के कोई भी क्लास तुम लोग मिस नहीं करोगे फिर जहान भी बोलती कि हद होती है मतलब आप मुझे ही क्यों देखती हो यह जो सामने इतनी मासूम बनके खड़ी है आप इसको बोलो ना और बैसे भी मैम मैं आपको बता दू मैं ना आई नहीं हूँ मुझे यहाँ पर लाई गई है ठीक है मैं तो इसको बोली रही थी कि यार प्रोपर खतम करते है बाद में जाते है वैसे भी मैम चड़ेगी हम पर तभी एकदम से जो नित्या है वो थी अच्छा चड़ेंगी मैं तो अभी तो व कही है थी की क्या बोल रही है मैं कब गसीटी cha foundations दो है ओ हेलो मुझे खाना तक तुने ठीक़े खाने नहीं दी जलुई कर जल्दी कर जानी है मैं मांके लिए कैसे क्या कर गजिए वो औई एकसट्रा कितनी सारी चीजे थी तो एकदम से कशिष क्या करते है जानवी की मूह तो बहुत बोलने लगी है तो जो नित्या है वो कशिश की आदे के बोलती कि इस नाट फैर मैंने तुम को कही थी ना तभी एकदम से कशिश भी बोलती कि मैं फैर और अनफैर की बात नहीं है मुझे लगी कि और वैसी भी नेक्स्ट क्लास में उतना कोई इंपोर्टन चीज थी नहीं तो अच्छा ये तुम कैसे डिसाइड कर सकती हो कि थी की नहीं थी तभी एकदम से दिया बोलती कि आरे तुम क्या हमेशा चड़ाई करते रहे तो बैचारे आए है पानी वागर आप पूछो नहीं घर पर पहली बार आई है कुछ चाय पानी वो नहीं है कि तुम अपनी प्रोफेसर घरी जानने लगे तब जानवी बोलती कि हाँ वही तो बही तुम मैं आते आते भी इसको ये बोल रहे थी तब जानवी तुम कुछ जादा नहीं बोलती हो तुमें नहीं लगती अब क्या ही करें मैं हम वैसे कुछ नहीं मैं वो तो हम बस आपकी मदद क तो यह चारो मिलके अब लग जाते काम पे जो सारे सावान वगर थे वो प्रोपर एक्जस करने में यह भी कर रही थी तो जान भी ना चाते हुए भी लग जाते हैं अब आई है तो कुछ तो खरेगी ज़रूर और कशिश तो पूरी धरास से करती है तो नित्यागी मदद कर र जान भी ठक के मारे एक साइड पर जाकर सुफ़ पर बैठ जाते हैं जब से आई हूं तब से कम करी जा रही हूं अरे कोई पानी तो पूछ लो मतलब कशिश यार आगे से ना यह सारी कामों में मुझे मतलाया कर प्लीज यार जो कशिश है वो एकदम से जान भी की ओर देख लाती हूं लगते को जादा ही भूख लगी तब जान भी बोलती कि दी यह आपको पहली नहीं सोची थी सच में बहुत भूख लगी है मुझे खाना चाहिए तो रिया हसती है और एकदम से तब ही जो नित्या है वो एकदम से होती कि दी आप बैठिये आप भी सुबे से बह तो जाती है पहले तो चाही चड़ाती है और कुछ स्नेक्स वागरा थी वो प्लेट में परोस रही थी कशी जो है वो उटती है वो भी किचन में आने लगती है कि नित्या की थोरी मदद कर देगी और रिया वो जानवी से बात करने लगती है थोरी बहुत तो यहापे जैसे वो किचन साइट पर आती है तो देखते है बड़ी प्यार से नित्या हर एक चीज़ कर रही थी और उस वक्त देखते हुए नित्या बहुत खुबसूरत भी लग रही थी थोरी थोरी पसीने उसके फोरहट पर जो चमक रहे थे लाइटिंग में और उसके एक जुलफे जो ह बार-बार उसकी फेस के साइड पर आ रहते तो बार-बार उसको हटा भी रही थी बड़ी खुबसूरत लग रही थी कुछ देर तक तो कशिश उसको ऐसे ही नियारती है और तभी वो एकदम से एंटर करती है एंटर करती ही वो फिर से खरी हो जाते और नित्या बैक साइड से बड़ी होट तो लगी रही थी तो वो देखती रहती है कि ये करती क्या है तोरी देर तक ऐसी जब रहती है तभी नित्या बुलती है अगर तुम्हें ऐसे मुझे ताड़ना ही है तो सामने से ताड़ो ना पीछे से क्या ताड़ रही हो कशिश की फेस में स्माइल थी व कर क्या रही हो आप भी नो तो कही थी कि दूर से तारने से अच्छा कि सामने से तार लो तो सोचा कि दूर से ये खुआई जाहिर करने से अच्छा है कि मैं करी लेती हूँ कि मुझे आपको हक नहीं है, सौरी मैं पूछी नहीं हूँ, तो उसकी जो फेश थी ना लदभाक नित्या की नेक्स साइड पे थी उसके सासे सीधा नित्या की नेक्स साइड पे वो पर रहे थे भाई साब नित्या की जो हालत हो रही थी उसकी पूरी शरीर में एक अलग से सेंसेशन वाइज आ रही थी और वो एकदम से थोरी से दूर हटने की पकड इतनी कसके थी कि नित्या खुद को छुड़ा नहीं पारी थो और पूदी कि कशीश तो मैं पता है नाम कहा पे हैं बाहजान भी है और जिया देवे है तो पूदी कि क्या हुआ बस हगी तो करी हूँ मैं कुछ और थोड़ी न कर रही हूँ क्या हुआ प्रॉब्लम है त तुम इतनी देर सासे क्यों ले रही हो मतलब तुमारी सासो सीधा मेरी ट्राइटू अंदेस्टैंड तभी एकदम से कशीश क्या करती है नित्या को अपनी तरफ टर्म करती है तो दीखती है नित्या की फेस पूरी तरह से लाल हो चुकी थी कशीश को बहुत अच्छी लग एकदम से ऐसे करो तो एक आहट निकलती है, एक आह निकलती है, तो बोलती कि कशिष, stop it, घर क्या रही हो, कशिष बोलती कि देखे, मैं कुछ नहीं कर रही हूं, बस बैग हग करी हूं, तो थोरी सी लाला चा गई, अब मुझे फॉंट हग भी जाहिए, तो क्या मैं हग कर सकत करती हूं आपको, तभी एकदम से निकलती है, यह कोई वक्त है, मतलब कशिष, please, don't do this, कशिष बोलती है, हरे, नित्या जी, क्या हो गई आपको, मैं कुछ थोरी ना कर रही हूं, बस हगी तो है, please, यह बोलते है, कशिष मिना, सोचे ही, वो एकदम से नित्या की वेस्ट को इकदम से ग्रैप करके पकरती है, और अपनी और पुल करती है, जैसी पुल करती है, नित्या सीधा कशिष की बाहों में, कशिष अपनी बाहों में नित्या को समेट लेती है, वहा का जो मतलब situation थी, वो सन्नेटे से भरपूर्थी पर सुकून बरी थी, नित्या अपने आप को खो बेटी है, कशिष की बाहों में, और वो अपनी सर को कशिष की शोल्डर पे टिका देती है, मानो एक हग में उसने अपनी सारी थकान दूर कर दी हो, कशिष ने, और कशिष जान बुझ के करती है, उसको भी पता थी कि नित्या थक चुकी है, और वो इसलिए इतनी warm हा उसे देती है नित्या भी उसे tightly hug back करती है कुछ देर तक ये लोग ऐसे ही चुप थे थोरी देर तक ये जो moment थे ये बहुत अच्छी लग रही थी नित्या को और कशिश की कुछ-कुछ चीज़े उसे बहत पसंद दी और इन में से ये एक भी थी वो थोरी से पीछे होती है कशिश की face के और देखती है कशिश की आखो में वो जो कशिश थी उसमें वो खो जाती है वो smile करती है और कशिश की forehead पे kiss करती है वो थी कि thank you मुझे इसकी जरूरत थी कशिश भी smile के साथ बहती है I know मुझे पता है तब ही तो दीओ नित्या हसती है और वो हसते हसते एकदम से सीधा कशिश की होटों में अपनी होट रख के उसे किस करने लगती है जैसे वो किस करने लगती है कशिश की हाथ जो नित्या की कमर के वापर जाके ठीकी हुई थी वो एकदम से और कसके पकड़ लीती है और अपनी अंदर समा लेती है ये दोनों तो किसमें लगे हुए थे थोरी सी हीट बढ़ने लगती है जो कशिश है वो आउट ओफ कंट्रोल हो रही थी उसके हाथ अब कमर से हटके पूरी बोड़ी पे फेर रहे थे नित्या की और नित्या भी उसी वाइवस में उतर ज़ने लगती है धीरे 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 दूसरी और जो रिया और जानवी थी ये दोनों अपस में ही बात कर रहे थे बात करते करते एकदम से डोर पे नौक होती है तो एकदम से जानवी बोलती कि अब कौन आ गय है तभी रिया बोलती कि हो गए होंगे वो प्रकाश भाई और भावी आये होंगे नित्या ने तो पहली बोल दी थी कि इस वक्त आप लोग आ जाओ तो वही होंगे तो बोलती कि अच्छा जी चली देखते हैं तो रिया जाके डोर ओपेन करते हैं और वाकई में प्रकाश सीता और राहू साथ में आये थे और साथ में पीऊ भी थे पीऊ को भी लेके आये थे तो ये लोग आते हैं अंदर जैसे आती है जो प्रकाश है वो देखता है जानवी को तो पूछता ही कि आ रहे तुम तोराय बहुत वहाँ पर बात्चीत व्यादे अगरा होते है जो जानवी हो, सीता से पुछती है की भवि कैसी हो आप तो सीता तो बाखी सबसे बहुत अच्छी से प्लाइटली बात करते हो, बुलती है हम तीक है, तुम ठीक हो, बुलती है हाँ हम ठीक है तो राहूल पास जाती है हाई JAM कैसे हो तब है राहूल को थीक हुआ है ठीक हो स्वास्तदूरस्त एकदम फिर हम झाम के के खेलें गए ठीक है और तभी जो प्रकाश है व Jim प्रतों पुछता है विंशने का रेखो भाट कि एक ऐसे एकूछ हम खड़ी जा रहे हैं भूग लगे थे तो गई है कुछ बनाने के लिए खाने वगरा उलती है अच्छा मैं पूछ लेता हूं कुछ बोलना है उसको यह बोलते हैं प्रकाश जाने लगते हैं किसका ध्यान नहीं थी कि नित्या तो किचन में अकेली नहीं थी ना वहां पे कश दूसे लगते हैं वहां प्रकाश के ऊब अचुर उसको पी चुरूर भогवान यह बोल और बदो है कि किसका भी मवी थी ह ид कुछ जम उसको के सीन से च्छिप केना हारा वहां प्रकाक आगाररा तोब कर अलगतों प्रका लाएर साव्त वहां पार तो तो आयरWow, प्रकाश वह तो इक खटे किचन में हैं, बस ठीक ही होंगे, तभी जान दी क्या करती, एक दम से खड़ी होती, और एक दम से भागती है किचन की ओर, जैसी भागती है, वो प्रकाश की आगे पहुचती है, और उसे पता थी कि कुछ न कुछ तो जरूर हो रही होगी, और वो एक दम से सीध और जो कशिश हो जानवी को घूर के देखते हैं जानवी ने आखे बंद करके रखी तो कशिश अगधम से आगे बढ़ती क्या हो गई है इस तरह से क्यों अंदर आयो और तभी वहाँ पर प्रकाश एंडर करता है और वो गोलते जीए नीटिया हो क्या है जल्दी जल्दी कुछ इंपॉर्टेंट बात करना था तो एकदम से yaak, जड़ी home से निकल जाते हैं, थोड़ी सी a है बलाई का जमाना नहीं रहा बिटम मैं अगर एक सेकेंड भी लेट होती ना तो देखना भी क्या हुआ है और तुम दोनों कहीं पर भी शुरू हो जाते हूं क्या हद होती है यह कोई वक्त है मतलब यह सारी चीजों की तभी एकदम से कशी फिर से उसके शोल्टर पर माते है बोलती है कि चुपकर क्या बोली जारी है अरे तुने उनको अखॉर्ड मॉमेंट पर डाल दियो बोलती है कि तुझे अभी भी महम की पड़ी है सोच अगर प्रकाय चीने देख लिये होते तो क्या बावाल होते है अरे आई नो देख कुछ-कुछ फिलिंग्स को हम रोक नह यहांड़ फ Jagnelle अभी भी उफ जाती है यार इतना काम धोरी ना करती है दिमाग बोलती कि वह सही है अब पता नहीं मैं Um क्या सोच रहे होगे है अजो हूँ यहां सोच है इस में इतना सोचनी है बात हowanie भूग लगी तु मुझे भूगी रख़ है क्या तो कषिष क्या करते ह वहां मैं बना के रखी है तो यह वहां मैं BK के मतलब मर रही हूँ तुम दोनों यहां अपनी moment बिता रही है और यहां से जो हलाकि कशिश के लिए भी थोरी से Licht mad card करते है वो डेती है और जो झानभी है उसकी मदद करती है जो जानवी और कशिश है, ये दोनों चाय वगर अलाते हैं, सब को देते हैं, अब नित्या की सिचुएशन थोड़ी अलग हो गई थी, वो नजरे नहीं मिला पा रही थी, वो जुकाई हुई नजरे उसे बात करें, या समझ जाती है कि कुछ तो हुई है, पर सीता के सामने व ना पननी पड़े, ये सारी चीज़ वो ध्यान रखती थी, पर आज जी थोड़ी सी मिस्टेक हो गई तो उसे इस चीज़ की बुरी भी लग रही थी, तो हाँ पर ये लोग बैठते हैं, आपस में बात वगरा कर रहे थे, जो सीता है, वो सारी चीज़ वगरा देखती है, तो सब कुछ ठीक तो थी, पर फिर भी वो नित्या से ख़भी खुश होगी नहीं, ये चीज़ तो टै थी, और रहूल को अपनी गोद में लेती है, और बोलती है, ठीक है, ठीक ठाकी है, वैसा हमारा कमरा कहा है, तभी एकदम से नित्या बोलती है, वो भावी वो उस नहीं है, तो बोलती कि हाँ, ठीक है, और तभी जो थूरी देर के लिए नित्या और कशिश की आखे एक दूसरे से मिलती तो है, पर वो अकवर सीचुशन के बारे में सोच के फिर से वो आखे फेर लेती है, रिया बोलती कि अहाँ, कोई बात नहीं, ऐसे कभी कभी हो जाता एड़ेस्ट कर लिया करो तुम दोनों, फिर ये नजरे चुराने की ज़र नौबत ही नहीं आएगी, तो एकदम से जान भी हस परती है, और वो एकदम से रिया के साथ हाई-फाई करती है, ये आपने से ही बोला ना, नित्या एकदम से उटके जाने लगती है, तो कशिश ब वो सब कुछ तो हो गई है, अब हमेशायद चलनी चाहिए, तब एकदम से नित्या वो थी कि अच्छा, ठीक है, तो वहाँ पर जो कशिश और जान भी थी, ये लोग बात वागरा करके पर बाई बोलके चली जाती है, और जाते जाते, जो कशिश है वो नित्या की और एक ब भी बात नहीं, यहाँ से लोग निकल जाते हैं, लगभख शाम हो गए थी और कशिश की घर से भी कॉल आने लगते हैं, तो ये लोग घर की और जाती है, घर जाती ही, कशिश की मुंबल थी, एक कुछ जादा ही लेट नहीं कर लिए तुम दोनों, कहा गए थे, तब जान भ तो ये खाल जान भी और जान भी लिए उनकी थोरी बहुत मदद करने के लिए, तो कशिश की मुंब कुछ बोलती तो नहीं है, पर जो कशिश है वो जानभी की ओर देखते हुए, भी और जान भी बोलने में क्या दिकत है, भी नहीं, मम्मी को अजीब लगी तो, तो जान भ क्या अजीब लगेगी नौर्माल इतना मत सोचा कर और तभी वहाँ पर थोरी देर बात वगरा करके जो जानवी है वो बोलती कि चल ठीक है थू अपनी चीज़े ध्यान रख और हाँ अशायद मैंने थोरी सी वो ना समाज में कर ली थी मुझे बाहर से ही आवाज लगानी थी आई स्वेर मैंने कुछी देखी नहीं है जैसे यह बोलती है तो कशिष फिर से उसकी शोल्डर पर मारती है तो जानवी बोलती है मार ले माल ले एक काम करना एक ही बाहर में माल ले देखी चल जाब तो वहाज से जानवी क्या करती है हसते हुई चली जाती है कशिष को सच म बहुत बूरी लग रही थी, वो नित्या को कॉल करती है, नित्या फोन उठाती है और फोन उठाती है, बोलती है कि कशिष सॉरी बोलनी कि कोई जरूरत नहीं इस सोके, इस फाइन ठीक है और जानवी ने पहले भी हमें देख चुकी है तो तभी कशिष बोलती कि अच्छा वैसे एक बात कहूं, होती कि हाँ बोलो, वो कुछ नहीं देख है, उसने आखे बंद कर ले थी, तभी नित्या बोलती कि क्या तुम भी वैसे गल्दी तुमारी है तभी एकदम से कशिष बोलती कि I know, I accept my mistake आगे से ध्यान रखेंगे तो भी बोलती कि थोड़ी बहुत वापे बात वगरा होती है और कशिष जो है, नित्या से बोलती कि वैसे वो आज तो डिकलियर हुई थी तूर में जाने के लिए तो नित्या भी बात कर रही थी तो ये बाते ना, टूर के जो बाते होती है कि दो दिन बात ये लोग जाने वाले है ये बात सीता सुन लेती है और सीता को ये पसंद नहीं थी तो जैसी कशिष वो होती है ठीक है मैं डिनार कर जाते हूँ ये बोलके वो कॉल कट करती है और सीता एकदम से बोलती कि कहा जाने वाली हो तुम तो नित्या बोलती कि वो वरसिटी से याली एक टूर है जहाँ पे हम सब को जाने पड़ेगी तो बोलती कि तुम्हें जाने की कोई जरूरत नहीं है वैसे भी तुमसे कुछ होती तो नहीं है कम से कम हम अभी नए घर में शीफ्ट होए है तो कुछ दिन यहां कर चीजों को समल लो हां जाने की कोई जरूरत नहीं है और वैसे भी दो दिन बात रहुल को हस्पिटल लेके जानी है डॉक्टर को एक बार दिखाने के लिए अब तो हर हफते में एक बार लेके जानी पड़ थी कि हाँ शायद भावी से ही बोल रही है क्योंकि वो ठीक से कुछ कर तो नहीं पारी थी अब जादा लीव भी नहीं सकती थी अब अगर वो फीर से पता नहीं कितने दिन के लिए लोग जाएंगे और वो चली जाए तो यह चीज भी सोचते हो कुछ होचने लगती कि शाय कायद वो टूर पे जाए कि नहीं कशिश बहुत सारी बात करती कि वो पिपरेशन हो रही है जाने के लिए जान भी भी वो बहुत खुश है यह लोग यह लिए टूर पे जाएंगे यह वो बहुत सारे बात वगरा कर रही थी बस नित्या सुन रही थी देखते देखते वो राद भी खतम हो जाता है अगली दिन निट्या को युनिवर्सिटी जानी थी तो वही से रोज की रूटीन की भीजाब से और अब तो निट्या और दिश्टी मैम एकठे आते हैं दीश्टी मैम कही पर बजी थी तो वो निट्या की घर पर उस दिन गई नहीं थी लेकिन भूल तो करी थी वाई दवय आपने फोन उठाई नहीं वह भूती आ रहे यार मत पूछू मेरी मां की तवियत खराब थी तो मैं वह भी चली गई थी और आते आते बहुत लेट हो गई थी तो मैं आने ही पाई पाई शौरी बुरा मत मननना वह भूती कि नहीं कोई बात नही अब तो एक साथ रहते हैं तभी एकदम से दिश्टी में बुलती कि नहीं एक साथ नहीं मैं नीचे है और तुम तभी एकदम से जो नित्या में बुलती कि क्या भी क्या तो बुलती कि अले इन पॉजिटिव वे बुलती कि हाँ ठीक है चलिए तो ये दोनों बात करते करते जा रहे थी तभी दिश्टी में बोलती कि वैसे पता तो है ना टूर प्लैणिंग के बारे में तभी नीटेशा भूलती कि शायद मैं नहीं जा सकती हूं बो झायद पर क्यूं बोलती कि नहीं इन कुछ दिनों में मैं ना तो ठीक से वासटी में ध्यान दे पाई और नहीं राहुल के और दो दिन बाद उसको भी एक बाद चेकप के लिए फिर से ले जाने पड़ी है आप तो ये हर हफते की चीज है बोलती कि यार पर पहली ही टूर है तुम देखो मैनेज कर सकती हो कि नहीं तब ही एकदम से बोलती है तो ये लोग चले जाते है दूसरी और जान भी है जी उजल आती है कशिश को लेती है और जाती है वर्सिटी और जैसी वर्सिटी जाती है तो आज जैसी पार्क साइट पे स्कूटी पार्क करते है तो एकदम से जो क्रिश है वो आता है भागते हुए और आके वो एकदम से कशिश के सामने ख हाथ थीक है ना तुमारा तभी क्रिश होलता है कि मेरा हाथ बिल्कुल ठीक है वह पस यह पूछना चाहरे था कि तुम जा रहे हो ना तूर पर तभी जानवी जाना क्या इतना क्या कि हम जा रहें कि नहीं जा रहें और सोचो अगर ना भी जा रहें तो क्या ही हो जाएंगे तभी क्रीश होती है ने ने यार जानवी एक तो ना क्या हमेशा तीखी मिर्ची बनी रहती हो अराम से बात कर लिया करो तुम्हारा क्या ही नुखसान होगा तभी बोती है अच्छा वो क् क्रीज भाई आपका चेहरे को देख के न अच्छे बात आती ही नहीं और तभी वहाँ पे बर्खाती है और बो देख के आईगी कैसे सीखी हो कभी प्यार से बात करना तभी एकदम से गुस्से में जान भी बर्खा की हो दिखते और बो देख के क्या करे तुम जैसे लोगों से प्यार से बात करना का मन ही नहीं करती है न क्योंकि तुम लोग तो प्यार के भाशा समझते नहीं हो खेर सुबह वे खराब कर दिया है न दिन हमारे सामने से हटो और क्रीज भाई जाना है कि नहीं जाने अब तो नहीं जा रहे न जब जाएंगे तब देख लेना और वो कशिष की हाथ पकड़ते हुआ एक्दम से ले जाती कशिश की क्या है बुलती कि क्या है क्या मतलब ये मतलब बात करने की क्या जरूरत है बुलती कि यार ये दो तिन दिन पहले तेरे ही चक्कर में उसको चोट लगी थी हो बुलती कि हाँ चोट लगी थी वो खुद ने उसके खुद के कारण थे इतनी भी ना महान बनने की को जरूरत नहीं है चल तो ये लोग चलते हैं और हर दिन की तरह इन लोगों की स्टाड़ी वगरा जैसे तैसे होने लगते हैं और कशिश जैसे वो सोची थी कि यूनिवर्सिटी में वो कोई भी हरकते नहीं करे ही बिल्कुल वैसी ही होती है वो नित्या की और ऐसे देखते हैं कि जैसे जैसे नॉर्मल ही होते हैं प्रोफेसर और स्टूडेंट की बीच वैसी ही बिल्कुल कोई भी शरार्टी या देखती तक नहीं है यह करेंगे वो करेंगे बहुत मजाएंगे वी और अग्रास के बद जो बाकी लोग थे वो भी आपस में बात कर रहे थे पर इन में सारी चीज़ तो सब लोग एकसाइटमेंट तो थे पर बरका पता नहीं शान थी कुछ तो सोच रही थी वो आखिर क्या चल रही थी उसके दिमाग में यह तो वही जाने यह लोग अपनी सारी चीज़े करके जैसी वो दिन खतम होते तो यह जाते एक दिन वैसे ही बीत जाते है और नित्या सोच रही थी बहुत कैप हो गई है उसने जानवी और कशिश को पढ़ाई नहीं है तो जैसी यह टूर प्लैन सारी चीज़ खतम होती है वो फिर से पढ़ाना स्टार्ट कर देगी वही सोच थी है और चीज़े वैसी ही बीतने लगते है बहुत दिन भी खतम होत जाती है जहां पर दिश्टी मैम खड़ी थी किसी की इंतजार में और शायद हो नित्या मैम की इंतजार कर रही थी तो जानवी साइट से जाती है और एकदम से स्कूर्टी रोकते है और मैम आपको नहीं जाना है क्या किसी की इंतजार कर रही हो तो एकदम से दिश्टी मैम मैं बोलती कि और नहीं तो क्या मेरी परोसी की इंतिजार कर रही हूँ जो अभी तक आई ही नहीं है बोलती कि अच्छा नित्या मैं कि बोलती हा ना पता नहीं कहा रहे गई है बोलती आ रही होगी वैसे मैं मज़ा बहुत आईगी ना हम तो बहुत खुश है बोलती किस चीज कि मैम बोलती कि अरे यार क्या ही बोले सोची थी कि इस बार निट्या मैम है हमारे साथ और उसकी भी पहली टूर है तो हम दोनों बहुत अच्छे हमारे दोस्ती भी बहुत अच्छी खासी हो गई है तो मैं तो कितने के सोच के रखी थी पर तुम्हारी मैम है कि ये तो यह नहीं पता नहीं तभी कशिश बहुती कि मैम नहीं जाएगी मतलब सच में है क्यों तुम्हें नहीं पता है क्या कशिश तुम्हें तो पता होनी चाहिए नहीं मैम इस बारे में तो बात नहीं हुई जानवी देखती कि कशिश की फेस थूरी शी डल हो चुकी वो समझ गई तो जानवे बोते कोई बाद नहीं कोई वजय वहीगी बाद मेर बात कर लेंगे वह कशिश पहले हम घर पहुचे sixcom ber today यह बार भी बात करना चाहती है तो जानवे बाद मेर लेना यह ढ़ाए の कि시면 अब क्या दहुत माध करीघी तो कंशिश को यह भी सही लगते हैं बोलती कि अच्छा ठीक है चल तो ये दोनों घर जाते हैं घर जाते हैं जानवी बोलते हैं जादा मत सोच तो मैं में से पूछ ले ना कि क्यों नहीं जाने वाली है डिटेल्स पूछ ले फिर सोच ना कुछ मैं चलती हूं ठीक है ये बोलते हैं जानवी चली जाती और कशिश नित्या की इंतजार कर रही थी नित्या को कॉल करने के लिए और नितिया घर जाती है फ्रेश वागर होती है थो और बूत काम वागर हो करती है और जैसी ओँदेखती है कि करशिश की कॉल आई है वो फोन रेसीब करती है और एकदम से बोलती कि हाँ कशिष बोलो बोलती कि आप जा नहीं रही हो बहुत सारी सिचुएशन ऐसी है कि मैं जां नहीं सकती कशिष बोलती कि क्यों ठीकी कशिष पर तभी एकदम से जो निट्या को आवाज लगाती है सीता तो अगदम से बुलती है कशिश में बात में बात करते हूँ और ये बोलगी हो कॉल कट कर देती है कशिश को ये बिलकुल भी मनजूर नहीं थी उसको नित्या चाहिए थी स्टूर पर वो कुछ सोचती है और एकदम से बुलती है मुझे जाकर ये बात करने पड़ेगी ये बोलते हो रेडी होती है अपनी मॉम से बोलती है मुम मैं थोरी दे के लिया आती हूँ बोलती है कहा जा रही हूँ बोलती है पसार नहीं हो एक फ्रेंड के घर साते हूँ बोलती है चलो ठीक है ड्राइवर को लेके जाओ या तो जानवी को भी सात में लेके जाओ तो ब आती अपनी स्कूठी लेकर और वही से कशिश को उठा के फिर लोग जाते हैं नित्या की घर पर कॉलिंग बेल बचती है तो नित्या काम कर रही थी तो सीता डोर उपेन करती है तो सीता देख के अरे तुम दोनों जी भावी कैसे हैं तो थीक है आओ अंदर आओ तो ये लोग करनी थी आप से तो तुम एच्छा बात करनी थी हां बोलो वही पे बैटे हुए थे प्रकाश भी एगदम से कमरे से बाहर शोकर वो किसी से फोन है ना हमारे साथ तो क्यों नहीं जा रहे हो तभी एकदम से सीता भी थी हो बोलती कि अरे वो क्या है ना राहूल उसका वो अपॉइन्मेंट है डॉक्टर के साथ तो उसको लेके जाएंगे तभी वो थी कि पर भावी हम लोगों ने बहुत कुछ सोच के रख है मैं आप नहीं जाएंगे तो कैसे क्या आप हम तो अब तक यहीं समझते आए कि आप जाएंगे तो एकदम से नीता चुप हो जाती है वै प्रकाश को इस बारे में पता नहीं था तो प्रकाश भोती की टूर है कब के हम तो कल ही जा रहे थे कल दस बचे की बास है हमारी युनिवर्सिटी से पर मैम मुझे तो अब तक यह पता थी कि मैम जाएंगे हम तो बहुत एकसाइडेंट मैं थे पर मुझे तो आज ही पता चली की मैम जा नहीं रहिए मैम चलिए ना प्लीज तब एकदम से जो नित्या भी कि कशिष मैं नहीं जा सकती हूं try to understand तो जानवी भी भी बूलती की वाई ना चलिए ना वैसे भी भाभी है ना और भाईया भी तो है प्रकाश जी ये दोनों देख लेंगे ना आप चलिए जानवी अकिली जाने पड़े किकि कशिश भी नहीं जाएगा और जानवी को जाना थी पर कशिश के साथ जाने थी पर यहाँ पर मांचला ही अलग हो रहे थे तो प्रकाश बोलती कि क्यों नहीं जा रहे हो नित्या क्या हो गया है तब ही नित्या बोलती कि भाई वो राहुल को डॉक्टर के पास लेके जाने तो प्रकाश बोलती कि वो तो मैं हूँ ना क्या दिक्कत है तो सीता भी एकदम से बोल पड़ती कि क्या मतलब क्या दिक्कत है दिक्कत नहीं है क्या जहाँ जहाँ उसकी जरूरत पढ़ती हो, हाँ वहाँ उसको रहनी चाहिए, ऐसा नहीं है कि जरूरत के टाइम पर ही वो गाइब हो जाती है, हमेशा की तरह तो इस बार तो कुछ करे, ये सब चीजों में जाने की कोई जरूरत नहीं, तब प्रकाश में ते कि तुम जानते क् कि नहीं है, प्रोफेसर है वहाँ, उसकी भी कुछ रिस्पोंसिबिलिटी है वहाँ के, जरूर जानी चाहिए, नित्या तुम जाओ, कोई दिक्कत नहीं, ज्यादा राहूल के बारे में मत सोचो, हम है यहाँ पे, मैं हूँ न, तुम मुझे क्यों नहीं बताए ये सारी ची पर है ना हम, हम मैनेज कर सकते हैं ना इस वर, तो क्या दिक्कत है, तो नित्या चूप हो जाती है, तो कशिश एकदम से बोलती है, हाना में मैं फ्लीज, अगर आप नहीं जाएंगे तो शायद हम भी ना जा पाए, नित्या समझ जाती है कशिश की बात पे, और वहाँ पे नित्या बोलती है, मैं सोचती हूँ, पर बाद में बताऊंगी, अभी मैं शिवर नहीं हूँ, तो कशिश चुप हो जाती है, उसकी फेस एक दम से डल हो जाती है, उसे बी नहीं जानी है, वहाँ पे थोरी दिर और बात वागरा होती है, चाय देनी की बात होती है, पर कशि बूरी होगी है, बोलती है, ठीक है, कोई बात नहीं है, पर मैं नहीं जाने वाली हूँ, जानवी बोलती है, तो मेरी चीज़े क्यों खराब कर रही है, तभी एकदम से कशिश बोलती है, मैं कहा खराब कर रही हूँ, तो जहान आ एंजॉए, यार मैं तेरे साथ जाती तेरे बीना नहीं होगी, क्या कर रही है तू, हम साथ में जाते हैं ना हमेशा, मैं अकेले नहीं जाओंगी, तभी बोलती कि देख जानवी, प्लीज, जानवी बोलती कि ठीक है, तुझे नहीं जानी है, मत जा, मैं भी नहीं जाओंगी, और ये बोलते हैं, उसे घर चोड़क और रात में सोने से पहले प्रकाश एक पर आता है नित्या से बात करने के लिए कि देखो अभी अभी जॉइन करी हो तो कुछ चीज शायद तुम्हारी हाथ पे ना हो पर तुम अपनी हिसाब से पूरा 100% दो ना वहाँ पे तुम्हारी जरूरत है तुम्हारी कुछ responsibility है तो वह सारी चीज करो ना मैं हूँ यहाँ पर अगर ना होता तो बात अलग होते जाओ enjoy करके आओ राहूल की figure मत करो हम है न तो नित्या वो समझ जाती है और भूती कि ठीक है भाई तो मैं कल principal मैं भी बात कर ली तो principal मैं से बात कर ली तो principal मैं भी बोलती कि हाँ ठीक है अब ठीक है बोलती कि जी मैं तो थोरी बहुत बात होती है हलागी वो यह चीज कशिश को न कि वह राज़ीव बाइबाए